फिल्म देखनी के बाद हर फैंस क्यों कह रहा है? किसी कभाई किसी की जान सलमान खान की फिल्म हो ही नहीं सकती। पूरी फिल्म में सलमान दिखे कंफ्यूज, पूजा हेगली की एक्टिंग दिखी लाजवाब, पश्यानास गिल को मिले दो डायलोग। इन पाच बातों पर ध्यान दिया होता, तो ईद पर नहीं होना पड़ता फैंस को उदास। सलमान ने खुट डुबो दी अपनी फिल्म। किसी गभाई किसी की जान फिल्म में सलमान खान का धासू लुक्स सब को देख रहा है, लेकिन फिल्म देखकर निकलने वाला हर वेक्ती यही कह रहा है कि यह सलमान खान की फिल्म नहीं हो सकती, हर ईद दर्शकों को नई फिल्म का तोफ़ा देने वाले भाईजान ने इस ब पार पांच ऐसी बड़ी भूल की कि उनके कट्टर फैंस भी नाराज हो गए जिसमें सबसे बड़ी गलती सलमान खान का पुराने धर्रे पर चलना है। जगत पती बाबू नहीं किया वेजंदर कुमार भी थे लेकिन सब के सब फीके रहे पांच भी गलती पूजा हेगरे को खुब इस फेस मिला पर शैनास गिल को सिर्फ दो डायलॉग जबकि गिल ने अच्छा किया अगर ये गलतिया नहीं हुई होती तो शायद ईट पर फैंस को उदास नहीं होना पड़ता खुद सल्मान ने कुछ दिन पहले ही कहा था कि मैं इट पर अपने फैंस को रूलाना नहीं चाहता पर इससे जदा रूलानी की बात और क्या हो सकती है कि आप एक स्टार हैं आपकी मूवी का लोग सालों से इंतिजार कर रहे थे पर आपने फ दोर पर करीब 20 करोड कमाती थी लेकिन किसी का भाई किसी की जान के पहले दिन का कलेक्शन 15.81 करोड रुपे रहा जबकि फिल्म रिलीज होने से पहले इसका भौकार ऐसा दिख रहा था कि थीटर बुक हो चुके हैं टिकट की मारा मारी है अगर आप फिल्म देखने नहीं तो आपको शॉर्ट में इसकी कहानी बताती हैं फिर आप तैंकीजिए कि आप फिल्म में देखने जाएंगे या इसकी ऑनलाइन आने का इंतिजार करेंगे किसी का भाई किसी की जान एक फैमिली फिल्म है इसमें सल्मान खान की तीन भाई हैं सल्मान का कोई नाम नहीं होता लोग उन्हें भाई जान कहते हैं पूरी मुवी में सलमान इस बात पर कंफ्यूज दिखते हैं कि वो वाईलिंट है या नॉन वाईलिंट पूरी फिल्म में ये डॉलोग कई बार सुनने को मिलता है जब नॉन वाईलिंट आदमी की पिछे वॉयलिंट आदमी पर जाए तो सलमान खान अपने भायों के साथ मिलकर फिल्म में जान डालने की कोशिश करती है साउथ एक्टर जगतपती विलन के रोल में खुद को फिट विठाने की कोशिश करती है लेकिन पूरी मैफिल, शेनाज गिल और पूजा हेगडे लूट ले जाती है यहाँ से ये समझना ज़रूरी है कि हर फिल्म में आप साउथ का एक्टर रखकर फिल्म हिट नहीं करवा सकती फिल्म इस्टार्डम के दम पर हिट होती थी उसका जमाना चला गया अब एक फिल्म में दर्खकों को बहुत कुछ चाहिए एक फिल्म में कई स्टार्स, दमदार कहानी, बांद कर रखने वाली स्क्रिप्ट है और तगडी एक्टिंग हिट होनी की शर्त है ब्रम्हास्र में शारुक से लेकर नागार जुन, अमिताब बच्चन और रडवीर तक थे कहानी अच्छी थी, तो हिट हो गई शारुक खान की पठान भी तभी हिट हुई, जब कहानी दमदार थी देश भक्ती की भावना थी, उसमें सल्मान भी थे शार सल्मान को ये लगाओ कि शारुक की फिल्म, उनकी अपेरंस से चल गई इसलिए अपनी फिल्म पर उन्होंने ज़ादा ध्यान देनी के बज़ाए ये मानलिया की इड़ पर फिल्म रिलीज कर मैफे लूट लेंगे पर हर स्टार को ये बात अब याद रखनी होगी कि किसमी सदी और OTT के इस जमाने में आप दर्शक काफी चतुर हो चुके हैं उन्हें जो पसंद नहीं आएगा वो सीधा रिजट करेंगे फिर चाहे उसमें स्टार कोई भी हो चाहे कितनी भी बजट की फिल्म हो अगर आप सल्मान खान की ये फिल्म देख कर आए हैं तो हमें इससे फिल्म की अच्छी चीजें कॉमेंट में बताएं क्योंकि हमने ये बता दिया कि फिल्म पिटने की वज़े क्या रही अब आप ये बताईए किसमें आपको सबसे ज़ादा पसंद क्या आया क्या सल्मान खान का लोग धासू लगा या फिर कुछ और सीन अच्छे लगे